ख्याद गेंगस्टर लॉरेंस बिस्नोई के पाँच दुस्मनों की पाँच ऐसे दुश्मन जो नहाद होकर लॉरेंस बिस्नोई एंड कमपनी के पीछे पड़े हुए हैं। को ठीकाने लगाने की प्लानिंग कर रहा है। ताउद इब्राहिम से बेहत प्रभावित हो गया। जो दूसरा गैंगस्टर है ये नीरज बवाना से ज्यादा खतरनाक है। फिलहाल ये कैनेडा में मौझूद है। अमिट डागर वही गैंगस्टर है जिसने लॉरेंस बिस्नोई से भी फिरोती मांग ली थी। सोचिए। जो लॉरेंस बिस्नोई का दूस्मन नंबर वन है तो दोनों एक दूसरे के जानी दूस्मन है। जो लॉरेंस बिस्नोई की पिता थे वो पुलिस में नहीं थे। विक्की मिड़्ू खेडा की दोस्ती लॉरेंस बिस्नोई से कॉलेज की जमाने से थी। लॉरेंस बिस्नोई उसे बड़ा भाई मानता था। कई लोगों ने ये भी पूछा कि मैंने लॉरेंस बिस्नोई को गैंस्टर क्यों कहा तो मैंने कुछ नहीं कहा। नमस्कार आज तक रेडियो के क्राइम पॉड्कास्ट में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं अपना फिवरेट सो क्राइम ब्रांच। दोस्तों इस शो में हम लोगों से मिलते हैं बाते करते हैं कहानिया सुनते हैं उनसे जिनका कभी न कभी किसी न किसी तरह से क्राइम से लेना देना रहा है। आज के इस शो में हम बात करेंगे कुख्याद गैंगस्टर लॉरेंस बिस्नोई के पाँच दुस्मनों की पाँच ऐसे दुश्मन जो नहाद होकर लॉरेंस बिस्नोई एंड कमपनी के पीछे पड़े हुए हैं लेकिन उससे पहले हम आपका तहदिल से शुक्रिया करते हैं क् कि जो आखरी हमारा पाँच था लॉरेंस बिस्नोई पर उसे आपने काफी सराहा काफी देखा और साथी साथ एक माफी भी पिछले शो में एक चूख हुई थी उसको लेकर माफी भी जो लाश सो था उसको आपने देखा और उसमें तक्रिबन 500 से यादा कमेंट्स आया हैं जिसमें आपने कई सवाल पूछे हैं कुछ सायद हमारी तरफ से गलतिया होंगी उसको भी मेंशन किया है तो वो सारे जो कमेंट्स हैं उनका जबाब हम इस शो के आखिर में देंगे लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं लॉरेंस बिस्नोई के उन पाँच दुस्मनों की जि चाप बैठ कर लॉरेंस बिस्नोई एंड कमपनी को ठिकाने लगाने की प्लाइनिंग कर रहा है तो हम जो लॉरेंस बिस्नोई के पाँच दुश्मन हैं उनकी सबसे पहले उनके बारे में आपको बताते हैं वो कौन हैं सबसे पहला जो नाम आता है कोख्याद गैंगश्टर दिल्ली का नीरज बावाना फिल्हाल दिल्ली के तिहार जेल में बंद है दिल्ली के क्राइम वर्ड में उसे दाउद दिल्ली का दाउद भी कहा जाता है अब नीरज बावाना कोन है आपको बता दे कि नीरज बावाना दिल्ली का एक गैंग्स्टर है जिसे दिल्ली का पूली, जमीन हडपने, हत्या और हत्या के प्रयास के 40 से ज्यादा मामलों में दिल्ली की तिहार जेल में बंद है। 2015 में अपनी गेफतारी से पहले नीरज बवाना दिल्ली के सबसे वॉंटेड बदमासों में से एक था। नीरज को पढ़ाई में कभी रूची नहीं थी और उसने दसवी कक्षा पास करने के बाद स्कूल छोड़ दिया। कम उम्र में ही नीरज ने लोगों को लूट ने जैसे छोटे मोटे अपरात करना शुरू कर दिया था। फिलहाल नीरज जो बवाना है वो दिल्ली की तिहार जेल में बंद है। नीरज बवाना की बात करें तो काफी कुख्याद गैंग्स्टर है वो उसने पहली बार 2004 में हरियाना में डकैती के आरोप में पुलिस ने गिरफतार किया था नीरज बवाना को उसे तीर मेने की जेल में सजा हुई थी बाद में उसे जमानत हुई और रिहा कर दिया गया। 2015 में उसने बिना लाइसेंस के हत्यार खरीद रखने के आरोप में नीरज बवाना को गिरफतार किया उसके बाद दिली की तिहार जिल में दो साल की कैद हुई तिहार जिल में बंद रहने के दोरान नीरज दाउद के करीबी सहयोगी जो दाउद का करीबी था जो डॉन था फजलूर रह्मान उसे कहते हैं उसके कॉंटेक्ट में आया उसने कई उससे तरकीबे सीखी जिसमें पुलिस को दूर रखना बिना ट्रैक के टेकनोलोजी के मुबाइल फोन का इस्तमाल करना ये रह्मान ही था जिसने दाउद इबराहिम की कहानियों से प्रभावित होकर पुलिस से कैसे बचा जाए टेकनोलोजी से कैसे बचा जाए मुबाइल फोन की सर्वेलान से कैसे बचा जाए ये सारी तरकीबे सीखी और दाउद इबराहिम से बहुत प्रभावित हो गया उसके बाद क्या होता है कि सुरेंदर मलीक और्फ नीटू दाबोदा के साथ जब नीरज अपराद की दुनिया में कदम रख रहा था तब नीतू दाबोदा अपराद की दुनिया में एक जाना माना नाम था दोनों ने एक दूसरे से हाथ मिलाया सालों मिलकर लूट पाथ हत्या जैसी तमाम वार्दयतें करते रहे 2001 में दिल्ली का अजय उर्सोनु पंडित भी उनके साथ सामील हो गया अब बात की जाए नीतू दाबोदा के इंकाउंटर के बाद नीरज बवाना वो दिल्ली में और ज्यादा ताकतवर हो गया उसने अपने इलाके में अपना काम बढ़ा दिया बवाना नीरज बवाना इसल और उसे जो इंडिस्टेल एरिया हैं वहाँ पर जो फैक्टरी हैं उनसे रंगदारी वसूलना जो रंगदारी नहीं दे उस पर गोली चलवा देना तो इस तरह से जो नीरज बवाना है वो एक्स्टॉर्शन वसूल करने लगा 2015 में जब वो बवाना गाउं में अपनी घर जा रहा था तब उसे दिल्ली पुलिस ने सुबह तकरिबन तीन बच कर पैंतालीस मिनट पर गिरफतार किया था बात की जाए दिसंबर 2019 में बवाना ने दिल्ली की तिहार जेल के जेल नंबर दो के अधिक्षक को एक आवेदन लिखा था जिसमें उसने आईपाड एफम र जरूरत है दोहजार इकीस में सागर रणा के हत्या के मामले में नीरज का नाम सामने आया था कथित तोर पर बवाना ने अपनी गिरोग के सदसों से जड़ब के दोरान सुसिल कुमार के साथ जाने को कहा था सागर रणारा एक रैसलर था तो ये एकुल मिला के जो दुश्म ये कैनेडा में मौझूद है और इसका नाम है अरसदीप सिंग उर्फ अर्षडाला अरसदीप सिंग फिलहाल कैनेडा में मौझूद है और जो जानकारी आई है नाई ये और दिल्ली पलिस से स्पेशल सेल के मताबिक ये पाकिस्तानी खूफिया एजनसी आई एसारे पर का करता है ऐसा आरोफ है ये हम नहीं कहरें कईượंसे इन्विस्टीगेशन में सामने नाम का आया है इसका पूरा नाम अर्सडीप ओर इर्सडीप संग गिल और अर्षडाला है और आए दिन आप इसका नाम सुनते रहते होंगे खास्नों से पंजाब में बढ़ गई थी और हरदीप सिंग निजजर के साथ मिलकर अर्षडाला कनाडा में रहने लगा और वहां से पंजाब में लगातार टार्गेट की लिंग को अंजाम दिलवारा था अर्षडाला की बात करें तो अर्षडाला खालिस्तान टाइगर फोर्स और इंटेरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन जैसे आतंकी संगठनों से जुड़ा हुआ है अर्षडाला हत्या जबरन वशूली जैसे अपराधों के साथ साथ आतंकी गत्विधियों जैसे आतंकवाद के वित्तपोषण फंडिंग जिसे टेरर फंडिंग कहते हैं और सीमा पार से तसकरी में भी शामिल होने के लिए अर्षडाला को जाना जाता है ड्रोन के जरिये पाकिस्तान से जो ड्रक्स आते हैं जो हथियार आते हैं पंजाब की साइड में वो भी अर्षडाला का उसमें नाम आता है अगस्दा 2017 में मोगा पुलिस की मदद से अर्षडाला ने पास्पोर्ट जो है वो हासिल किया और उसके बाद पुलिस क्लिरेंस उसको मिल गया था और वो बाईस अक्टूबर 2018 को वीजिटर वीजा पर पंजाब से कनाडा गया और बाद में स्थाई निवासी कनाडा का उसने हासिल कर लिया कनाडा में आप जानते ही हैं कि जो गैंग्स्टर हैं जाए इंडिया से पंजाब से फरार हो जाते हैं उनको बहुत आसानी से वहां सरणों मिल जाती है कई जो आतंकी हैं वो भी वहाँ कनाडा में पनाह लिये हुए हैं कनाडा में अर्ष डाला खालिस्तानी आतंकियों के कॉंटेक्ट में आता है और उसके बाद जो केटी एफ का जो आतंकी था हरदीप सिंग निजजर सितंबर 2023 में दिल्ली पुलिस को पता चला कि उसके पाकिस्तान इस्थित आतंकी समुह लशकरे तोवबा से संपर्ख है और उसका इरादा पंजाब में हिंदू नेताओं की टार्गेट किलिंग करने का था अक्टूबर 2023 में हरदिंदर सिंग उर्फ मेला माल रोड एसोसियन के अध्यक्ष की भटिंडा में गोली मार के हत्या कर दी गई थी और अर्ष डाला ने हत्या की जिम्यदारी ली थी डाला ने दावा किया था कि उसने भटिंडा में अपने मल्टी स्टोरी पार्किंग कॉंट्रेक्ट को लिकर विवात के बाद मेला की हत्या की थी मई दोजायाच चौबीस में अर्ष डाला और सके सहयोगी लखबीर ने कथी तोर पर एक सोसल मीडिया पोश्ट के माध्यम से कनाडाई गेंगस्टर गोल्डी बरार की हत्या की जिम्यदारी ली थी जो की जूटी निकली थी तो ये लॉर्नेज विसनुई का दुसमन नमबर दो है दूस नमबर तीन है भुपेंदर सिंग और भुपी राणा भुपेंदर सिंग और भुपी राणा भुपी राणा ग्रुप का मुखिया है जो पंजाब में काफी ज़्यादा है पिछले एक दसक से हरियाना और पंजाब की बात करें तो उसमें जो भुपी राणा का गैंग है वो काफी ज्यादा एक्टिव है उसकी उम्र तक्रिबन 35 साल है हर्याणा के अंबाला की सीमा से लगे मुहाली जिले के हंड सेरा गाउं का रहने वाला है वो अंबाला के एक नीजी कॉलेज से ग्रेजुएट है फिलहाल पटियाला जेल में बंद है भुपी राणा भुपी राणा काफी कुख्यात गैंगश्टेर में पता हूं और इसका नेट्वर काफी तगड़ा माना जाता है ऐसा एजिंसिया बताती है भुपी राणा कुछ ऐसे इक इलाकों में दबदबा रखता है कुछ ऐसे इलाकों में दबदब के बाद अपराद के दुनिया में अंट्री किया ठीक उसी तरसे जैसे लौरेंस भिशनुई ने चात राजनिती के चरिये अपराद में अंट्री की थी उसका कट्ठर विरोधी मोनू राणा है जिसने बाद में अपना गैंग बनाया था मोनू राणा का बनाया था और लॉरेंस बिशनुई की ग्रियों में शामिल हो गया था भुपी राणा दिविंदर बंबीहा गैंग में शामिल हो गया था बाद में जिसे वरत्मान में एक भौगोड़ा क्योंकि दिविंदर बंबीहा का इंकाउंटर हो गया था उसके बाद कनेडा में मौझूद जो लकी पटियाल है वो अब बंबीहा गैंग को समालता है देखे बंबिहाग गैंग के बारे में भी आपको बताएंगे फिलहाल हम लॉरेंस विस्नूई के दुस्मनों के बारे में बताते हैं भुपी राणा जो नामिंग गैंगेस्टर है उसका नाम सिद्धू मुसे वाला जो हत्या कांड के बाद भी चरचा में आया था क्योंकि मुसे वाले के हत्या के बाद भुपी राणा ने सोशल मीडिया पर धमकी भरा पोष्ट लिखा था कि जो सिद्धू मुसा वाला के हत्यारों की जानकारी देगा उसे भुपी राणा पाच लाक रूपय का इनाम देगा जाहिर से बात है भुपीराणा नीरजबवाना गुरूप के साथ मिलके ऑपरेट कर रहा है नो सिर्फ सिधू मुसे वाले की हत्या के बाद बंबिहा गैंग से जुड़े तमाम लोग चाहें नीरजबवाना की बात कर लीजे, भुपिराणा की बात कर लीजे, सबने सिध्धू मुसे वाले की हत्या का बदला लेने के लिए सोसल मीडिया पर पोश्ट लिखा था, 7 अगस 2021 को जब विक्की मिड़्ू खेडा अपने एक दोस से मिलने मुहाली के सेक्टर 71 में गया था, तो कुछ लोगों ने उसे गोली मार दी थी, पूरी घटना पास के एक बिल्डिंग में लगे CCTV कैमरे में कैद हुई थी, बाद में स्थानी पुलिस ने तीन शूटरों और सत्या के मामले में शामिल था, ऐसा आरोप है, बाद में भुपी राणा और आमिड डागर नाम के दो अनप राधियों को विक्की की हत्या में उनके कथित भूमक्या के आरोप में उनके खिलाब जो है, वारेंट जारी किया गया, ये भी नाम याद रखेगा, विक्की खेडा का मड़ुआ था, वो उसमें नाम आया था, घुपी राणा का, ये भी लॉरेंस विशनुई का कट्टर दुश्मन है, अमिड डागर, अच्छा जितने हमने आपको भी तक नाम लिए, एक खात गैंगस्टर है, इनका नेटवर्क काफी तगड़ा माना जाता है, इन अमिड डागर वही गैंगस्टर है, जिसने लॉरेंस विशनुई से भी फिरोती मांग ली थी, सोचिए, जो लॉरेंस विशनुई जिसका आप आचकल नाम सुनते होंगे, बाबा सिद्की कि ये हत्या में उसके गैंग का नाम सामने आता है, सलमान खान के पीछे उनाद होक पर पड़ा ही है, सलमान खान के गिलेक्सिय अपार्टमेंट पर उसने फाइरिंग करा दी थी, उस लॉरेंस विशनुई से अमिड डागर ने एक वक्त में फिरोती मांगी थी, अमिड डागर का कनेक्शन कोशल चोधरी गैंग से है, कोशल चोधरी जो दिल्ली के अकाली नेता विक्की मिडूग खेडा की हत्या के बाद से लॉरेंस विशनुई और अमिड डागर के वीच विवाद चला है, कोशल चोधरी लॉरेंस विशनुई का कटर दुस्मन है, गुरुगराम का रहने वाला है, फिलहाल गुरुगराम की जेल में बंद है, इसे दिल गुरुगराम पुलिस ने गिरफतार किया था, तो यह आपने नाम सुने, नीरजबवाना, भुपीराना, अर्स डाला, अमिड डागर, कोशल चोधरी, यह वो पाँच ऐसे नाम है, जो लॉरेंस विशनुई के कटर दुस्मन है, लॉरेंस विशनुई की गैंग के कटर अब कोशल चोधरी के बारे में सब कुछ बताने से पहले हम आपको एक चीज दिखाना चाहते हैं, यह अगर आप देखें, तो यह दरसल जो हमारे हाथ में कागच है, यह कागच है, नाईये की चार्शीट का एक हिस्सा है, जिसमें लॉरेंस विशनुई ने, जो अपना न निशाना बनाना चाहता है, उनके नाम लिखे हैं, पहले नंबर पर है सल्मान खान, सल्मान खान टार्गेट नंबर वन है, लॉरेंस विशनुई का इस दस्तावेज में साफ साफ लिखा हुआ है, सल्मान खान के घर पर फाइरिंग करवा चुका है, लॉरेंस विशनुई, दूसरे नंबर पर है सगन प्रीत सगन प्रीत कौन है सगन प्रीत सिध्धू मुसे वाले जो सिंगर था सिध्धू मुसा वाला उसका मैनेजर था विक्की मिड्डू खेडा की जब हत्या हुई थी तो उसमें ऐसा माना जाता है कि सगनप्रीत का रोल सामने आया था और उसके बाद से सगनप्रीत को सिध्धू मुसे वाले ने पंजाब से जाने के लिए के लिए धिया था फिलहाल शगनप्रीत ऐसा बताय जाता है कि आरश्ट््लिया में मौझूद है और लॉरेंस विस्नोई और उसका गैंग सगन प्रीत को तलास रहे हैं जिस दिन मिलेगा ऐसा उन लोगों ने दावा किया है कि हरहल में इस पर अटेक करेंगे उसके बाद अगर आप देखें तो मंदीब धालिवाल को भी लॉरेंस विस्नोई विक्की मिड़्ु खेडा के मडर के में तलास रहे हैं कोशल चोधरी को भी लॉर्स विस्नौई इसका नाम शामने आया था उसके बाद अमिट डागर जिसके बारे भी हम आपको बताया। प्लानिंग रच चुका है लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि दरसल लॉरेंस बिस्नोई एंड कंपनी और बंबीहा गैंग जिसमें तमाम ये गैंगस्टर आते हैं इनके बीच की दुस्मनी की अभी हाल में कतल हुआ था वो लॉरेंस बिस्नोई उसको अपना बड़ा भाई मानता था विक्की मिड्डू खेडा का मडर हुआ और मडर को अंजाम बंबीहा गैंग ने दिया था जिसमें कौशल चोधरी का भी रोल सामने आता है सिद्धू मुसे वाला के मैनेजर शगन प्रीत का भी रोल सामने आता है और गोल्डी बरार से जब मैंने इंट्रू किया था तो गोल्डी बरार ने भी अपने इंट्रू में विक्की मिड्डू खेडा को लेकर कई बातें कहीं थी कि विक्की मिड्डू खेडा का कतल कैसे ह हुआ था विक्की मिडू खेडा का जो परिवार है वो इनसाफ की मांग कर रहा था किसी ने उसकी नहीं सुनी और विक्की मिडू खेडा का मडर का बदला लेने के लिए सिद्धू मूसे वाले को मारा गया था क्या एक ऐसा रिजन था कि आप लोगों को लगा कि बस हत्या ही क कि मिडू खेडा की वज़ें से लोगों कि मिडू खेडा की वज़ें से लॉरेंस बिशनोई एंड कमपनी की कई गैंगस्टर से दुस्मनी हुई खासतोर से उन गैंगस्टर से जिनका रोल विक्की मिडू खेडा के मडर में सामने आया था जिनका नाम सामने आया था और जिन जिन गैंगस्टर का जिन जिन लोगों का नाम सामने आया लॉरेंस ब करीबियों पर लगातार अटेक कर रहा है अब हम बात करते हैं उस गैंगस्टर की जो दिल्ली से सटे गुरगराम की जेल में बंद है बेहत को ख्यात है और जेल में बंद रहते हुए वो लॉरेंस बिस्नोई एंड कमपनी के सफाय का प्लान बना रहा है पूरी तयारी कर रहा को शूट आउट को अंजाम दे रहा है लोगों से रंगदारी मांग रहा है एक्सटोर्सन मांग रहा है और प्लान ये है कोशल चौधरी का कि वो एक्सटोर्सन जो मनी आएगी उस एक्सटोर्सन मनी से गैंग को और मजबूत करना सफ़स्टिकेटेट वेपन्स खरिदना और फिर लॉरेंस बिस्नोई एंड कंपनी पर जोर सोर से हमला भोलना तो इसलिए अब हम बात कर रहे है कोशल चौधरी को ख्यात गैंगेस्टर है ये गुरुगराम का रहने वाला है कोशल चौधरी को दुबई से डिपोर्ट किया गया था फिलहाल वो गुरुगराम के भ तो उसके बाद कोशल चौधरी ने सोसल मीडिया पर एक पोश्ट लिका था और सिद्धू मूसे वाले की हत्या का बदला लेने का एलान किया था कोशल चौधरी दिविंदर बंबीहा गैंग से जुड़ा हुआ जैसा हमने आपको बताया कि एक तरफ लॉरेंस बिस्नोई ग राउंटर हो गया उसके बास इस गैंग को लीड करता है कनेडा में मौझूद लकी पटिया अब उसके बाद करते हैं कोशल चौधरी की तो 2019 में फरीदाबाद में एक जिम के बाहर कॉंगरेस नेता विकास चौधरी की हत्या हुई थी उसमें कोशल चौधरी का नाम आया थ तो कई सालों तक पुलिस इरासत में वो दुबई में था 2019 में उसे गिरफतारी से पहले कोशल चौधरी दिल्ली एरपोर्ट पर तो उसके पहले उसके सर पर 5 लाक रुपए का नाम था और दिल्ली एंसियार का सबसे most wanted गैंगस्टर था कोशल चौधरी कौशल चौधरी अपराद की दुनिया में कदम रखने से पहले अपने गाओं में जो वाटर पंप बेचने का काम करता था उसकी मरम्मत का काम करता था है यह एक आम जीवन कौशल चौधरी जो है वो बिताता है चौधरी जो अपराद की जगत में आता है कौशल चौधरी वो 2004 में आता है जब सुदेश उर्फ छेलु नाम का जो एक गैंग्सटर होता है सुदेश का जो विवाद है वो कौशल चौधरी के परिवार से चल रहा था और उस दोरान कोशल चौधरी के परिवार में और सुदेश उर्फछेलू के परिवार में जगड़ा होता है एक साल बाद सुदेश ने उस जमीन विवात के चक्कर में कोशल चौधरी के भाई की हत्या कर दी थी इसके अलावा उनके जगडे में दोनों गैंके करीब 9 लोगों की हत्या हुई थी उसके बाद साल 2006 में कौशल चौधरी को खबर मिली कि सुदेश उर्फ छेलू और लाल सिंग कोट में पेसी के लिए जाएंगे तब कौशल चौधरी ने प्लान बनाया क्योंकि इसके पहले कौशल चौधरी एक आम जीवन व्यतीत करता था लेकिन चुकि सुदेश ने उसके भाई के हत्या की थी अपने भाई का बदला लेने के लिए कौशल चौधरी ने पूरा प्लान बनाया और कौशल चौधरी के साथ सुबे और अमिड डागर ये लोग मिलते हैं एक राजिस फौजी नाम का गैंग्स्टर है वो मिलता है ये सभी लोग मिलकर जाते हैं अपने साथियों के साथ और कोट में पेशी के दोरान सुदेश उर्ष छेलू और उसके साथ कुछ औग लोगते हैं उनके उपर भारी गोला बारी करते हैं काफी ज़्यदा गोलिया चलती हैं और उसके बाद जो सुदेश उर्ष छोलू है और बाकी एक दो लोग दो लोगों की वहत्या करते हैं और उसके बाद जो है मौके से कई लोग भाग जाते हैं लेकिन कोशल चोधरी मौके से ही पकड़ लिया जाता है और बाकी उसके साथ ही भाग जाते हैं कोशल चोधरी दस पंदर दिन गुरगराम की जेल में रहा उसके बाद उसे करनाल की जेल में सिफ्ट कर दिया गया उसके बाद सोनी पट की जेल में सिफ्ट कर दिया गया इस मामले में उसे 2014 में आजीवन करावास की सजा सुनाई गई उम्रकैद की सजा सुनाई गई अगले साल 2015 में उसे इस मामले में 42 दि बाद भी surrender नहीं किया यहनि जो पैरोल मिली पैरोल जंप कर दिया उसने और अमूमन ही होता है कि जब पैरोल मिलता है तो कुछ 42 दिनों की 30 दिनों की टाइम के लिए जो पैरोल मिलता है उसके बाद आपको जेल में फिर वापस report करना होता है कैदियों को जो जेल में बंद कैदी होते हैं उनको जरूरी काम से या उनके परिवार के लोग इमार है या कोई भी समस्या हो सकती उसके लिएंको पेरोल मिलता है शरशर्थ पेरोल मिलता है कुछ कम दिनों के लिए या कुछ अभिदी के लिए टाइम बिंग के लिए और उसके बाद उनको वापस से जेल में सरंडर करना होता लेकिन कोशल चोधरी को पैरोल मिला और वो पैरोल जम करके फरा हो गया उसके बाद वो जैपूर में अंडर ग्राउंड रहता है कई दिनों तक साल 2016 में वो फरजी पहचान पर पासपोर्ट बनवाता है आठ दिनों के लिए थाइलेंड जाता है और फिर 2017 में वो दुबई गया जहां वो जुलाई 2019 तक रहा लेकिन अब थाइलेंड में जब हो रहा तो थाइलेंड में रहकर कोशल चोधरी लगातार गुरगुराम और दिलियन सियार में अ प्राबर तोड क्राइम की घटनाओं को अंजाम देता रहा उसी दोरान उसने जो एक कॉंग्रिस नेता है विकास चोधरी की उसकी हत्या करवाई कई आडियो भी उसके सामने आते थे धमकी दिये विले जेल में रहते वे कोशल चोधरी जब जेल में था कोशल चोधरी के पारेम हमने आपको बताया था जेल में रहते वे कोशल ने सुदेस की पत्नी की हत्या भी करवा दी थी सुदेस वही जिसने कोशल चोधरी के भाई को गोली मारी थी उसके बाद कौशल चोधरी बाद में जमानत पर आया था बाहर उसके बाद वो पुलीस रास्ते से भाग गया अपने गैंग का विस्तार किया हत्या, जमीन हरपना, डकैती, धमकी, जवरन वसूरी जैसे भयानक अपराद उसने किये कि हम आपको पहले की बात बता रहे हैं, 2016 में गुरुग्राम पुलीस ने जब बिंदर गुजर की गिरिफतारी और संदीब गडोली का इंकाउंटर किया, संदीब गडोली बहुत कुख्यात गैंग्स्टर था जिसका मुंबई में इंकाउंटर हुआ था, काफी विवादित तो 2016 में जब गुरुग्राम पुलीस ने बिंदर गुजर की गिरिफतारी और संदीब गडोली का इंकाउंटर किया, उसके बाद कौशल का गुरुग्राम और दिल्ली के सबसे बड़े कुख्यात गैंग्स्टर में नाम सामने आथा, जाहिर सी बात है, जब ये बिंदर ग एक रानी बाग में शूट आउट हुआ है, जिसमें पंदर करोन रुपे मांगे गए, वो शूट आउट में शामिल दो शूटरों को दिल्ली पुलीस स्पेशल से ने गिरिफतार किया, जब उनको पूछता आच हुई उन शूटरों से, तो पता चला कि अमेरिका में बैठ पवन शूटीन नाम का एक गैंगस्टर है, उसने उन शूटरों को बिजनसमेन के घर पर फाइरिंग करने के लिए कहा था, पुलीस जब और तहकिकात करती है, तो पता चलता है कि पवन शूटीन दरसल कोई और नहीं, बलकि कोशल चोधरी जो गुरगरान की जेल में बंद है, उसका ही गुरगा है और कोशल चोधरी ने उसे ये फाइरिंग करने के लिए कहा था, अब जब और तहकिकात होती है, तो पता चलता है कि कोशल चोधरी जो लॉरेंस बिस्नुई का दुस्मन नमबर वन है, लॉरेंस बिस्नुई हर हाल में कोशल चोधरी को मार देना चा कि अच्छा, अब बात करते हैं लारेंज विस्नोई और बंबिहा गैंग की, तो जिस तरह से लारेंज विस्नोई ने दिली में जितंदर गोगी, हरियाना में काला जे ठेड़ी और बाकी गैंगस्टर से गठ जोड करके गैंग को और विस्तार दिया, उसी तरह से अगर बात क जाए तो एक तरफ जो लॉरेंस विस्वी ने बताया काला जे ठेडी हरियाना में जितंदर गोगी बाहरी दिली में जिसका मटर हो गया था आनंद पाल सिंग राजस्थान में और हासिम बाबा ये उत्तर पुर्वी दिली का इन तमाम गैंग्स्टर के साथ मिलकर एक गैंग तो दूसरी तरफ बंबिहा गैंग है जिसमें नीरज बावाना है कोशल चोधरी है सुनिल उर्फ टिल्लू ताजपुरिया है टिल्लू ताजपुरिया ने जितंदर गोगी की हत्या करवाई थी तो गोगी गैंग ने तिहार जेल में टिल्लू ताजपुरिया की हत्या करव दी थी तो एक तरफ लॉरेंस बिशनुई गैंग है दूसरी तरफ कोशल चोधरी गैंग है जिसमें कई गैंगस्टर है क्राइम रांच में जो हमारा शो है उसमें दीपक जो जेलर थे उन्होंने पूरा विस्तार से बताया था कि कैसे जो है वो जो टिल्लू ताजपुरिया उसकी तिहार जिल में हत्याऊए थी कितनी बेरहमी से लॉरेंस बिशनुई का जो सिंडिकेट हो यकिनन काफी जादा कुख्या थे लेकिन इस से बंबीहा गैंग को कड़ी टकर मिली है लॉरेंस बिशनुई को अगर कोई टकर दे रहा है तो वो बंबीहा गैंग है दोनों कई बार आमना सामना हुआ अगस 2021 में कौसल चोधरी ने अपने सहयोगी अमिट डागर के साथ मिलकर मुहाली में युवा अकाली दल के नेता विक्की मिड्डू खेडा जिसका हमने पहले भी जिकिया विक्की मिड्डू खेडा के हत्या की साजे सरची थी जाहिर है लाॉरेंस विक्की के साथ विक्की के संबंद के कारण ही उसकी हत्या हुई थी बाद में विक्की मिड्डू खेडा का बदला नेने के लिए पंजाबी अभनेता और कॉंग्रेस नेता सिध्धू मुसे वाले की गोली मार के हत्या कर दी थी कौशल चोधरी कबड़ी के अंतर राष्ट बार के हत्या कर दी गई थी बर्चस की रडाई में लॉरेंस ने गुरुग्राम के पटोधी कस्बे में सराप कारूबारी के दो सगे भाईयों की हत्या की योजना बनाई जो कौशल चोधरी के बहत करीब थे जाहिर है लॉरेंस ने दिल्ली में शराप के कारूबार में जिले की एक अदालत में पेश होकर लॉट रहा था बाद में कौशल चोधरी और बंबिहा समू उने फेस्बुक पोश्ट के जरिये उसकी हत्या के जिमेदारी ले थी यानि एक तरफ लॉरेंस विसनुई उनके गैंग पर अटेक करता है तो उसका बदला लेने के लिए जो बंबिहा गैंग है वो विसनुई के गैंग पर अटेक करता है कौशल को अक्सर गुर्गराम अंडर वर्ल्ड का एक नया चेरह बताया जाता है वो खुद को उत्तर भारत का राजा कहता है कौशल चोधरी की भगवान सिव में गहरी आस्था है कौशल चोधरी अपनी फिट गाउं में उसके घर पर राष्टी अजाच एजिंसी ने नारको आतंकवास से जुड़े एक मामले में छापा मारा था तो ये कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो नीरज बवाना जो दिली का गैंगस्टर है अमिड डागर जो गुर्गराम का है कौशल चोधरी जो लॉरेंस बिस्नोई गैंग के पीछे पड़े हुए है और लॉरेंस बिस्नोई और उसका गैंग भी इन गैंगस्टर के पीछे पड़ा हुआ है जिन में से कौशल चोधरी अमिड डागर भुपी राणा इन सब के नाम जो सामने आये थे विक्की मिड्डू खेडा की हत्या दरसल हाल फिलहाल में जो लॉरेंस बिस्नोई एंड उसकी जो कमपनी है वो जो लगातार बंबिहा गैंग पर अटेक कर रही है या उनसे जो दुस्मनी उसकी जो सबसे बड़ी वज़ा बर्चसु की रड़ाई और एक्स्टॉर्शन मनी के इलावा विक्की मिड्डू का बदला लेने के लिए और लॉर्ण बिस्नोई भी जाच एजनसियों के सामने कह चुका है कि विक्की मिड्डू खेडा के हत्या का बदला लेने के लिए जो जो उसमें शामिल है उनसों को वो मारेगा तो कुल मिलाकर जो हमने आपको बताया कि किस तरीके से एक तरफ लॉ और जो था वैंकूर में अभी दोजार तीस में लॉरेंस बिस्नोई गैंग के शूटरों ने कनाड़ा में सुखा दुनके की वैंकूर में उसके घर में घुसके हत्या की थी और सुखा दुनके का नाम भी विक्यू मिडूखेडा के हत्या में शामिल था तो लॉरेंस बिस्नो and company के पीछे नहादोकर पड़े हुएं दोस्तों जैसा कि हमने सुरुवात में ही बताया कि जो हमारा लास्ट एपिसोड था जिसमें हमने लॉरेंस बिसनुई के बारे में आपको सब कुछ बताया था लॉरेंस बिसनुई की इंट्रोगेशन रिपोर्ड बतायी थी उसने अपनी काफी सरहा 500 से जादा कमेंट आये थे और उसमें एक गलती हुई थी दरसल वो गलती ये थी जो सवाल भी पूछाता किसी ने दरसल जो लॉरेंस बिसनुई के पिता थे वो पुलिस में नहीं थे और हमने शो में ये कहा था तो उसके लिए मैं बिल्कुल माफी चाहूंगा और ऐसा होता भी है क्योंकि हमारे पास multiple जगह से जो information है वो आती है और कई बार जो पुलिस यदिकारी हैं वो on record आते नहीं है सुत्रों के हिसाब से बता देते हैं लेकिन फिर जब on record यानि अगर हम उनका कोट मांगते हैं तो वो पीछे हड़ जाते हैं और crime reporting वैसे भी बहुत आसान होती नहीं है और आपको ये भी बता दूँ कि जो social media के जरिया आपको जितनी भी जानकारी मिलती है वो हम जैसे जो reporter से वही निकाल करके लाते हैं उसके बाद वो कहानिया अलग-अलग लोग अख़बार पढ़कर या हमारे जैसे reporter की report पढ़कर वो कहानिया सुनाते हैं लेकिन actual ground reporting करना काफी tough होता और information जो information निकालनी होती है वो सबसे आदा tough होती है information reporters निकालता है उसके बाद social media पर तमाम लोग उसके जरीए views बटोरते रहते हैं तो एक यह हम खेत प्रकट करना चाहेंगे माफी भी मांगना चाहेंगे और इसके बारे में comment section में भी लिखा गया था दूसरा जो सवाल था विक्की मिड्डू खेडा की कहानी जो है उसको लेकर बहुत सारे लोगों ने पूछा तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि विक्की मिड्डू खेडा की मोहाली में हत्या होई थी घेर कर उसका cctv भी आया था हम ये कोशिश करेंगे कि जो cctv footage का जो जरूर इस शो में आपको दिखाएं कि बड़ी बेरहमी से विक्की मिड्डू खेडा की हत्या होई थी और विक्की मिड्डू खेडा की दोस्ती लॉरेंस बिस्नूई से कॉलेज की जमाने से थी लॉरेंस बिस्नूई उसे बड़ा भाई मानता था लेकिन जो बिस्नूई के जो एंटी गैंग के लोग थे वो ये मानते थे कि लॉरेंस विश्णूई को आर्थिक तोर पर और बाकी चीजों में सपेट विक्की मिड़्ू खेडा करता है इसलिए बंबीहा गैंग के कई लोगों ने मिलकर जिसमें कौशल चोधरी, अमिड डागर, भुपी नारा, बीद सिंग, उसका भी नाम सामने आया, उसने विक्की मिड़्ू खेडा के जो शूटर थे, उनको शेल्टर दिया, तो इस तरह से पूरी योजना बनाई गी और उसके बाद मुहाली में दिन दहाले विक्की मिड़्ू खेडा की हत्या कर दी गई थी, अब विक्की के इंटू में कहा था कि विक्की मिड़्ू खेडा की हत्या के बाद उसके परिवार के लोग पंजाब पुलिस के पास गए, तमाम जगह पर गए, लेकिन जो जिन लोगों ने हत्या करवाई थी, वो इतने ज्यादा पावर फूल थे, उनके खिलाब कोई अक्सन पंजाब पुलिस ने नहीं लिया, इस वज़े से लॉरेंस बिशनुई, गोल्डी बरार इन सब ने मिलकर एक एक करके जिन लोगों ने विक्की मिड़्ू खेडा की हत्या करवाई थी, उन सब को मारा, हाला कि अभी भी कौशल चोधरी गुरग्राम की जेल में बंद है, उसको मारना चाहता है, उसका भी रोल विक्की मिड़्ू खेडा की हत्या में आया था, अमिर डागर का भी रोल विक्की मिड़्ू खेडा की हत्या में आया था, शगन प्रीट सिंग जो सिध्धूमो से वाला का मेनेजर है, वो फिलहाल ऐस्टेलिया में चुपा हुआ, उसको भी लॉर पूछा कि मैंने लॉरेस बिस्णुई को गैंग्स्टर क्यों कहा कि तो मैंने कुछ नहीं कहा हम जो यह कहते हैं जो भी अभी मैंने आपको दस्तावेज दिखाए वो सबकुछ जो एजनसी कहती है वो हम कहते हैं जैसे एक सर्टेन केसे होते हैं अगर किसी के उपर 20 से यादा cases है तो उस इलाके में उसे गैंग्स्टर घोसित किया जाता है फिर उसके घर की कुरकी होती है करवाई होती है तो एक टर्म होता है हम नहीं कहते गैंग्स्टर कानून कहता है भले ही उस पर आरोप हो अभिहाल में एक लॉरेंस विस्णूई पर जो उसका दूसरा केस था अप कबूलता भी है वो एजनसी के सामने कि मैंने यहत्या करवाई है कई फ्रंट पर भी उसने अपने इंट्रू में इस बात का जिकर किया है गोल्डी बरार ने तो मेरे इंट्रू में खुद कबूलाया कि वो उसने सिद्धूम उसे वाले के हत्या करवाई लॉरेंस खालिस्तानी जो आतंकवादी है उनसे उसका कट जोड़ है और वो इस तरह से पंजाब में लगातार ताबर तोड़ बारदाते कह रहा है तो हम कुछ नहीं कह रहे है किसी को कि लॉरेंस बिस्णुई गैंस्टर है जो कानून कहता है जो पुलिस कह रही है वह हम आपको बत खालत में चाशीड धाकिल की है उस चाशीड में बकायदा ये लिखा है कि लॉरेंस बिस्णुई अपना सिंडिकेट ठीक उसी तरह से बढ़ा रहा है जैसे नब्बे के दसक में दाउद इबराहिम ने अपना सिंडिकेट बढ़ाया था एक्स्टॉर्शन फाइरिंग के ज ना हम नहीं कर रहे हैं देश की सबसे बड़ी जाच एजनसी नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजनसी एनाईये ने बकायदा अदालक में चाशीड में ये बाते लिखी हैं वो हमने पार्ट भी आपको दिखाया है तो बहुत से लोग मैंने देखा कि कई इस रख के कमेंट साय हैं कि लोरेंस विसनुई को गैंगस्टर नहीं मानते हैं उसको बहुत सरीफ मानते हैं वो आपके उपर है क्योंकि जो कुछ हो रहा है वो सब के सामने हैं चाहे बाबा सिद्गी की हत्या की बात हो लोरेंस विसनुई एंड कंपनी ने बकायदा सोसल मीडिया पर उसके खान के घर पर फाइरिंग होई उसमें लॉरेंस विसनुई के भाई अनमोल विसनुई का नाम सामने आया तो हम जो आपको जानकारी देते हैं वो अपरास से जुड़े कुछ लोगों से जो बातचीत हम करते हैं क्राइम रिपोर्टर के कई सोर्सेज होते हैं कई बार पुल कर्मेशन जुटाई जाती है तो ये वो तमाम चीजें थी जिसमें एक जो चूक थी वो ये चूक थी कि जो लॉरेंस विसनुई के पिता है वो पुलिस में नहीं थे वो एक जमिदार थे अच्छी खासी जमीन लॉरेंस के पास मौझूद है काफी मजबूत परिवार था ल वो हमने पढ़े हम आपसे गुजारिस करते हैं कि इसी तरह से कमेंट करते रहिए अपने सवाल अपने सुझाओ अगर कोई गलतियां होती है तो बिल्कुल मेंशन करिए हम उसको पढ़ेंगे सुधार करने की कोशिश करेंगे क्योंकि दरसल जब लास्ट एपिसोड आया था हमें उसके एपिसोड के बाद ही पता चल गया लेकिन चुकि एक शो काफी लंबा चोड़ा होता है उसमें काफी मेहनत लगती है तो उसमें जब रिलीज हो जाता है तो सुधार की गुंजाईस नहीं होती है तो इस वज़े से हमारे पूडूसर ने कहा कि एक और पाड़का जिकर किया यह शो आपको कैसा लगा इसके बारे में हमें आप जरूर बताईएगा शुक्री अ कर दो